नमस्कार, आप देख रहे हैं darsh news, मैं हूं दिव्यांशु। Chirag Paswan के चाचा Pashupati Paras को आज बड़ा झटका लगा है। जी हां, इस वक्त की बड़ी खबर राजधानी पटना से आ रही है, जहां Pashupati Paras को अपना कार्यालय खाली करना होगा। नोटिस कुछ दिन पहले ही आ गया था। बीते कुछ दिनों पहले एक नोटिस जारी हुआ था जिसमें जो राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी है, Pashupati Paras की पार्टी है, उनका जो कार्यालय है उसे खाली करने का नोटिस आया था। और जो भवन निर्माण विभाग है ने इसकी, इसकी नोटिस उन्होंने जारी की थी, विभाग द्वारा नोटिस जारी हुआ था। लेकिन अब फाइनल हो गया है कि उन्हें ये जो कार्यालय है वो खाली करना है और इसमें अब Chirag Paswan का कार्यालय होगा। यानी राष्ट्रीय लोक जनशक्ति पार्टी का कार्यालय अब वहाँ नहीं होगा, वहाँ पर लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास का कार्यालय होगा, Chirag Paswan वहाँ बैठेंगे। तो अब देख सकते हैं किस तरीके से पहले तो Pashupati Paras को सीट बंटवारे में, सीट शेयरिंग में किनारे किया गया, जिसके बाद नाराज भी हुए चाचा Pashupati Paras और उन्होंने अपने बायो से मोदी का परिवार हटा लिया। बाद में वो आ गए मोदी के साथ। चुनाव में वो एनडीए गठबंधन का ही हिस्सा थे। वो अलग बात है कि एक भी सीट पर वो उनकी पार्टी नहीं लड़ रही थी। इसके बाद चुनाव हुआ, चुनाव का रिजल्ट भी आया जिसमें Chirag Paswan ने बड़ी जीत दर्ज की और पांच सीटें उन्हें मिली थी और पांचों की पांच सीट उन्होंने जीत ली। जिसके बाद ये कयास लगाए जा रहे थे कि अब चाचा का क्या होगा। बीच में ये भी खबरें आई कि उन्हें राज्यपाल बनाया जाएगा। उन्होंने जेपी नड्डा से मुलाकात भी की थी, लेकिन उन सब के बीच एक नोटिस आ जाता है। पथ जो भवन निर्माण विभाग है बिहार सरकार का, उसकी तरफ से एक नोटिस जारी होता है जिसमें Pashupati Paras को अपना कार्यालय खाली करना होगा। इस नोटिस में ये था। लेकिन अब आज जो है इस पर बड़ा अपडेट आया है और बड़ा झटका लगा है चाचा Pashupati Paras को, जहां उन्हें अब वो बंगला खाली करना होगा और उस बंगले का आवंटन रद्द हो गया है। अब Chirag Paswan उस बंगले को देखेंगे, उस बंगले में रहेंगे, उस बंगले को अपना कार्यालय बनाएंगे। बड़ा अपडेट आया है और Chirag Paswan ने एक तरीके से बड़ा झटका दे दिया है। बीते दिनों उन्होंने नीतीश कुमार से मुलाकात भी की थी और नीतीश से उनकी करीबी कहीं ना कहीं पारस को किनारे लगाने में एक अहम जो है वो एक अपडेट कह सकते हैं कि जिस तरीके से Chirag Paswan नीतीश के करीब आ रहे हैं और बीते दिनों वो पहुंचे भी थे रुपौली में, जहां उपचुनाव हो रहा है और कलाधर मंडल जो कि जेडीयू के कैंडिडेट हैं उनके लिए उन्होंने वोट मांगा था। एक रैली को उन्होंने संबोधित किया था Chirag Paswan ने। लेकिन अब Chirag Paswan ने चाचा का बंगला खाली करवा ही दिया है, चाचा का कार्यालय अब वहां नहीं रहेगा। तो पहले तो पार्टी जो रामविलास पासवान, स्वर्गीय रामविलास पासवान है, उनकी पार्टी चिराग पासवान ने ली। उसके बाद उनका विभाग लिया। अभी जो विभाग है उनके पास फूड प्रोसेसिंग विभाग, वो कभी रामविलास पासवान के पास हुआ करता था, अब चिराग पासवान के पास है। तो पार्टी, विभाग और अब बंगला, बंगला भी अब ले लिया है चिराग पासवान ने Pashupati Paras से। तो धीरे धीरे साइडलाइन होते जा रहे हैं Pashupati Paras और ये एक बड़ा झटका माना जा रहा है इस राजनीतिक जो उठापटक हो रही है इस वक्त और विधानसभा चुनाव नज़दीक हैं। ऐसे में जो ये जो अपडेट आया है कि अब बंगला उन्हें खाली करना ही पड़ेगा, उस बंगले में अब चिराग पासवान का सामान साजो सामान रहेगा। चिराग पासवान अब देखेंगे, चिराग पासवान अपना कार्यालय वहां से चलाएंगे। तो बड़ा झटका लगा है Pashupati Paras को और इन सबको जोड़कर देखा जा रहा है कि जैसे चिराग पासवान के साथ हुआ था, एक, एक बार एक समय था जब चिराग पासवान को साइडलाइन कर दिया था, Pashupati Paras ने की भूमिका काफ़ी बढ़ गई थी, उन्हें केंद्रीय मंत्री बनाया था बीजेपी ने। तो अब चिराग पासवान उस रोल में आ गए हैं और Pashupati Paras धीरे धीरे साइडलाइन होते जा रहे हैं। तो बड़ी खबर इस वक्त राजधानी पटना से, जहां Pashupati Paras को बड़ा झटका लगा है और उन्हें अब अपना कार्यालय खाली करना होगा। फिलहाल के लिए इतना ही। तमाम अपडेट्स देते रहेंगे, बने रहें darsh news के साथ।